हेलो एवरीवन, बैंक निफ्टी के अंदर हमें एक बड़ा गैप डाउन नजर आ रहा है। तो यहाँ पे जिस प्रकार का ओपनिंग है, तो वैसे तो अपना सेलिंग का यहाँ पे प्लान मार्केट के अंदर रहेगा, लेकिन अगर ये रिकवरी वगैरह करना शुरू कर देता है तो मार्केट में देखिए यहाँ पे सपोर्ट वगैरह अवेलेबल है, तो थोड़ा बहुत मार्केट हमें परेशान कर सकता है। तो डायरेक्टली सेलिंग में हम नहीं जाएंगे अगर मार्केट सपोर्ट वगैरह ले लेता है। और ऐसा ही कुछ ना कुछ हमें निफ्टी के अंदर नजर आ रहा है। यहाँ पे भी गैप डाउन ठीक है, लेकिन एक्जैक्टली सपोर्ट के आसपास ओपनिंग है, तो मार्केट हल्का फुल्का ऊपर जाने की कोशिश कर सकता है या फिर ट्रैप करने की भी कोशिश कर सकता है कि मार्केट गैप डाउन तो ओपन हो गया, लेकिन अचानक से एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल बना के ऊपर चला गया है, तो ऐसा कुछ भी कर सकता है। उसके लिए हमें प्रिपेयर रहना होगा। अदरवाइज अगर सपोर्ट वगैरह नीचे काम करता है, हम सेलिंग का मार्केट के अंदर ट्रेड कर लेंगे। तो अभी जस्ट वेट करते हैं ओपन होने का, और अभी हमें ये भी डिसाइड करना है क्योंकि मार्केट मोमेंटम नहीं कर रहा तो मे भी हम ऑप्शन सेलिंग कर लें। अगर लगा कि मोमेंटम हो रहा है तो क्योंकि मुझे निफ्टी में काम करना है, इसमें एक्सपायरी है, तो ऑप्शन सेलिंग भी किया जा सकता है। लेकिन अगर मोमेंटम फास्ट लगा कि रेंज वगैरह नहीं बना रहा है मार्केट, तो मे भी हम बाइंग भी कर लें। तो वेट करते हैं, मोमेंटम वगैरह को देखकर हम डिसीजन फर्दर बना लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मार्केट में ओपन होते ही बहुत बड़ा ग्रीन कैंडल मार्केट ने बना दिया है। तो ऐसे कैंडल से तो हमें क्या रखना पड़ेगा, अपने आप को बचा के रखना पड़ेगा। यहाँ पे कोई भी ट्रेड नहीं बनाया जा सकता। और निफ्टी के अंदर भी कुछ ऐसा ही हुआ है, एग्जैक्टली सपोर्ट वगैरह लेकर ऊपर जाने की कोशिश करे तो डायरेक्टली यहाँ पे भी हम ट्रेड नहीं ले सकते। तो अभी जस्ट मार्केट के अंदर वेट करेंगे, देखते हैं क्या होता है। बहुत ज़्यादा क्रिटिकल पॉइंट है और इस प्रकार की कैंडल के ऊपर कोई भी ट्रेड नहीं बना सकता। ट्रेड बनाएंगे वैसे बन सकता है लेकिन वो गलत हो जाएगा, ना ही तो इसमें ऐसा है कि बाइंग कर लें या ना ही ऐसा इसमें सेलिंग कर लें। तो यहाँ पे हम काम करना शुरू करते हैं। बैंक निफ्टी के अंदर कंटिन्यू अपसाइड का मोमेंटम नजर आ रहा है, अब क्लोजिंग प्राइस के आसपास आ चुका है। निफ्टी भी एक बड़ा अपसाइड का मोमेंटम कर रहा है। अब यहाँ पर अगर हम बाय वगैरह कर लेते तो अब तक तो मे भी टारगेट वगैरह अचीव हो जाता, लेकिन देखिए सपोर्ट अच्छी जगह से ले रखा था, अदरवाइज डायरेक्शन का कोई भी अंदाज़ा नहीं लग रहा था कि सपोर्ट का ब्रेकडाउन करेगा या फिर ऊपर जाएगा, लेकिन मार्केट अच्छा अपसाइड का मोमेंटम कर रहा है। तो मैं यहाँ पे अपना काम करना शुरू करता हूँ। अगर मार्केट ऊपर जा रहा है तो हम बाईस दो सौ का call ऐड करेंगे। वैसे मेरा ऑप्शन सेलिंग का भी प्लान था, लेकिन अगर मोमेंटम अच्छा है तो बेवजह हम सेलिंग में क्यों जाएं। तो यहाँ पे हम पंद्रह सौ पचास क्वान्टिटी call का बाय करेंगे, उसके बाद बाईस तीन सौ का call ऐड करेंगे। यहाँ पे पंद्रह सौ क्वान्टिटी बाय करते हैं। हम केवल निफ्टी में काम करेंगे क्योंकि हमें जिसमें एक्सपायरी होता है उसमें हमें काम करना होता है, उसमें हमें मोमेंटम मिल जाएगा। तो यहाँ पे एक स्ट्राइक प्राइस और ले लेते हैं, बाईस चार सौ का call ऐड करेंगे पंद्रह सौ क्वांटिटी के साथ। तो अभी मार्केट के अंदर हमें कुछ प्रॉफिट नजर आ रहा है। बात कर लेते हैं कि यहाँ पे हमने पोजीशन क्यों बनाया। देखिए मार्केट के अंदर क्या हो रहा है, डायरेक्टली ट्रैपिंग हो रहा है। कैसे ट्रैपिंग हो रहा है कि मार्केट में जब लगता है ना कि हमें बाय कर लेना चाहिए, कि मार्केट ऊपर जा सकता है, तो वहां पे क्या नहीं करता, मोमेंटम नहीं करता, एक रेंज बनाकर आ जाता है, दोबारा से नीचे आ जाता है। जैसे कल बैंक निफ्टी के अंदर टोटल एक रेंज के अंदर रहा, मार्केट सपोर्ट वगैरह से अच्छी अच्छी जगह से लेता है, लेकिन मार्केट एक रेंज के अंदर बना रहता है। तो ये सिचुएशन खराब थी।
मार्केट क्या हुआ, आज बहुत बड़ा गैप डाउन ओपन हुआ, लेकिन गैप डाउन ओपन होते ही एक ही कैंडल में कंप्लीट मार्केट क्या हो गया, ऊपर आ गया। फिर हमें ऐसे ही कैंडल के बाद तो देखिए ना ही तो बैंक निफ्टी के अंदर कोई काम किया जा सकता है और हमें आज काम करना था निफ्टी के अंदर, तो ये भी अच्छी जगह से सपोर्ट लेके बैठा था, तो, तो ये तो प्लान नहीं बनाया जा सकता है गैप डाउन ओपन होगा डायरेक्टली मार्केट भाग जाए, तो हो सकता है ये दोबारा से ब्रेकडाउन की तरफ निकल जाए, हो सकता है ऊपर निकल जाए। तो जब ऊपर निकला है कि मार्केट में समझ में आ रहा है कि मार्केट क्या कर रहा है, अगर लगता है कि बाइंग में जाने वाला है वहां पे मोमेंटम नहीं करेगा, अचानक से गैप डाउन ओपन होगा और फिर कंप्लीट ऊपर निकल जाए। मैं भी देखिए मार्केट क्या कर रहा है, गैप ओपन होता है तो क्या करता है, गिरना शुरू कर देता है। जैसे यहाँ पे गैप ओपन हुआ गिर गया, यहाँ पे गैप ओपन हुआ गिर गया, यहाँ पे गैप ओपन हुआ गिर गया, आज गैप डाउन ओपन हुआ बढ़ना शुरू हो गया। तो ये मार्केट में क्या हो रहा है, टोटली अपोजिट मोमेंटम आ रहे हैं। तो जैसे लगा कि सपोर्ट वगैरह अच्छी जगह से ले रहा है, कंटिन्यू भागने की कोशिश कर रहा है, कोई रिजेक्शन वगैरह नहीं आ रहा, तो हमारे पास कोई ज़्यादा ऑप्शन अवेलेबल थे नहीं, डायरेक्टली मार्केट के साथ चलते रहो और मैंने मार्केट के अंदर बाई कर लिया। हाँ, सेलिंग कब कर सकती थी, अगर ये सपोर्ट वगैरह के नीचे मार्केट काम करता तो मे भी हम सेलिंग वगैरह करते, लेकिन ऐसा कुछ होता हुआ मार्केट अंदर नजर आ नहीं रहा था, इसलिए मैंने यहाँ पे बाइंग मार्केट के अंदर कर लिया। अब देखते हैं हम कितना सही जाते हैं। अभी मैं कुछ प्रॉफिट मार्केट के अंदर नजर आ रहा है, अगर कंटिन्यू मोमेंटम रहा तो मार्केट के अंदर अच्छा प्रॉफिट बना पाएंगे, अगर मोमेंटम नहीं आया, साइडवेज रहा तो मे भी हम ऑप्शन सेलिंग में ठीक रहते हैं। लेकिन जब मोमेंटम नजर आता है तो ऑप्शन सेलिंग हम क्यों करें, ऑप्शन बाइंग में हमें काम करना चाहिए। तो अभी हमें कुछ प्रॉफिट मार्केट के अंदर नजर आ रहा है। ये ट्रेड मैंने क्यों बनाया, क्योंकि सेलिंग को मैंने इसलिए अवॉइड किया क्योंकि सपोर्ट के आसपास हमें ओपनिंग मिला था और सपोर्ट मार्केट ने एग्जैक्टली ले भी लिया और कंटिन्यू ऊपर चला गया, तो सेलिंग का तो कोई रास्ता था नहीं। अब मार्केट कहीं ना कहीं क्लोजिंग प्राइस से तो रेजिस्टेंस लेकर मार्केट नहीं गिरेगा, अगर गिरना होता तो थोड़ा बहुत ब्रेकआउट करता फिर से गिर जाता। इसमें भी क्लोजिंग प्राइस आसपास है, बैंक निफ्टी के अंदर भी क्लोजिंग प्राइस आसपास है, तो यहाँ पे मिनिमम हमें क्लोजिंग प्राइस का तो ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। और अगर क्लोजिंग प्राइस का ब्रेकआउट देखने को मिलता है तो मार्केट टोटली क्या कर रहा है, अपोजिट मोमेंटम कर रहा है। गैप ओपन हो जाएगा गिर जाएगा, गैप डाउन ओपन हो जाएगा, अचानक से बाइंग का मोमेंटम आना शुरू हो जाएगा। तो देखते हैं कितना कंटिन्यू मार्केट कर पाता है। अभी तो हमें कुछ प्रॉफिट और अच्छा प्रॉफिट में भी नजर आ रहा है। निफ्टी के देखते हैं, निफ्टी क्लोजिंग प्राइस के आसपास आ जाए और ब्रेकआउट वगैरह हो जाए तो मिनिमम इस रेजिस्टेंस तक हम मार्केट के अंदर वेट कर पाएंगे। तो चलने देते हैं, अभी हमें कोई डरने वाली बात है नहीं। तो यहाँ पे देखिए जितना भी हमें अच्छा अच्छा प्रॉफिट नज़र आ रहा था वो तो मार्केट ने काफ़ी ज़्यादा कम कर दिया है, लेकिन अभी भी ऐसा कुछ नहीं है। जब तक एक इंडेक्स के अंदर ब्रेकआउट नहीं होता तब तक हमें प्रॉब्लम नहीं है। एक इंडेक्स के जब ब्रेकआउट हो जाएगा फिर हम मे भी हम वहाँ पे एग्जिट वगैरह ले लेंगे। तो एक इंडेक्स का तो क्लोजिंग प्राइस का ब्रेकआउट होना ही होना है। तो मार्केट के अंदर देखिए प्रॉफिट वगैरह दोबारा से नजर आना शुरू हो गया। कोई बात नहीं, थोड़ा बहुत डर तो लग रहा है, लेकिन हाँ डेफिनेटली अकॉर्डिंग टू सिचुएशन एक का ब्रेकआउट होगा, वो चाहे बैंक निफ्टी का हो जाए, हो सकता है वो निफ्टी का हो जाए। तो मैं तो उम्मीद करता हूँ कि निफ्टी के अंदर ही होना चाहिए ताकि हम प्रॉफिट मार्केट के अंदर बना पाएँ। अभी जस्ट मार्केट के अंदर वेट करेंगे। तो यहाँ पे देखिए निफ्टी क्लोजिंग प्राइस के ऊपर ही ट्रेड कर रहा है, बैंक निफ्टी भी कुछ ऐसा ही करने की कोशिश कर रहा है और प्रॉफिट हमें काफ़ी अच्छा नज़र आ रहा है। तो अब हम यहाँ पे ज़्यादा लालच नहीं करेंगे क्योंकि जब भी मार्केट घूमता है प्रॉफिट ज़्यादा कम कर सकता है। तो यहाँ पे हमें एग्जिट मार्केट के अंदर ले लेना चाहिए। बात करते हैं कि यहाँ पे हमने पोजीशन मार्केट के अंदर क्यों बनाया था। सबसे पहली बात तो देखिए मार्केट क्या कर रहा है, बहुत ही ज़्यादा हाई रिस्क वाले ट्रेड मार्केट दे रहा है कि मार्केट जब गैप ओपन होता है, जैसे बैंक निफ्टी का अगर आप चार्ट देखोगे तो यहाँ पे छोटा गैप ओपन हुआ, छोटा सा रिजेक्शन आकर अचानक से बाइंग में मार्केट चला गया। बड़ा गैप ओपन हो गया, बड़ा सा रेड कैंडल बनाया, बड़ा गैप ओपन हो गया, बड़ा सा रेड कैंडल बनाया। आज मार्केट ने क्या किया है, बड़ा सा गैप डाउन दिया और अचानक से बड़ा सा ग्रीन कैंडल बना दिया। तो मार्केट बिल्कुल अपोजिट जा रहा है कि अगर गैप ओपन हो जाएगा तो मैं गिर जाऊंगा, गैप ओपन हो जाए तो मैं गिर जाऊंगा, और अगर गैप डाउन ओपन हो जाए तो मैं बाइंग में चला जाऊंगा। अब देखिए यहाँ पे ट्रेड बनाएं या फिर बिल्कुल हायर पॉइंट के ऊपर सेलिंग करें, वो ट्रेड ज़्यादा अच्छे नहीं होते, क्योंकि अगर देखिए इस प्रकार की कैंडल के ऊपर अगर हम ट्रेड करें तो कहीं ना कहीं गलत होने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा रहती है, तो अपोजिट ट्रेड करना मुश्किल हो जाता है। अगर यहाँ पे ऐसा कोई रेड कैंडल बन जाता है उसमें ट्रेड किया जा सकता है, लेकिन गैप डाउन ओपन होने के बाद बहुत बड़ा ग्रीन कैंडल बन गया तो वहाँ पे हमें वेट करना पड़ता है, देखना पड़ता है। तो जब मार्केट ने एग्जैक्टली सपोर्ट ले लिया तब मैंने बाइंग तो नहीं किया, लेकिन मैंने वेट किया कि मार्केट देखते हैं कहाँ तक ऊपर जाता है। अगर ये सपोर्ट वगैरह के नीचे काम करता तो मैं यहाँ पे सेलिंग कर लेता, लेकिन मार्केट कंटिन्यू भागता गया। फिर कहीं ना कहीं क्या हो गया, क्लोजिंग प्राइस के आसपास आ चुका था। तो वहां पे हमारे लिए क्लियर था कि मार्केट को जो मर्जी नीचे जाना हो, जो मर्जी ऊपर जाना हो, लेकिन एक बार हमें क्लोजिंग प्राइस का डेफिनेटली हमें ब्रेकआउट वगैरह देखने को मिलेगा। क्लोजिंग प्राइस का रेजिस्टेंस लेके मार्केट में भी नहीं गिर पाएगा। तो इसलिए हमने क्या किया, क्लोजिंग प्राइस को टारगेट करते हुए बाइंग किया, एक मोमेंटम कैप्चर करके मार्केट के अंदर निकल गए। बड़ा प्रॉफिट इसलिए नहीं बना पाए क्योंकि मार्केट के अंदर देखिए यहाँ पर अगर हम बाइंग करते तो मे बी हम बड़ा प्रॉफिट बना सकते थे, लेकिन वो बहुत ही ज़्यादा रिस्की वाला ट्रेड होता, हो सकता था मार्केट ब्रेकडाउन में कन्वर्ट हो जाता। क्योंकि मेरा ट्रेड कब बनता है, अगर मुझे यहाँ पे बाय करना है और सपोर्ट वगैरह अवेलेबल है तो मेरे पास सेलर के एसएल भी अवेलेबल होने चाहिए, या फिर कुछ ऐसा होना चाहिए जहाँ पे दूसरे लोग ये सोचना शुरू कर दे कि मुझे सेल करना कर लेना चाहिए, वहाँ पे भी मार्केट ब्रेकआउट कर सकता है। जैसे यहाँ पे क्लोजिंग प्राइस था तो दूसरे लोग अगर यहाँ पे सेलिंग का प्लान बनाए तो मे बी मार्केट ब्रेकआउट कर दे, तो वहाँ पे रिस्क लेना अच्छा लगता है। लेकिन सेलर के एसएल काफ़ी दूर है, केवल यहाँ पे सपोर्ट को देखकर बाइंग कर लूँ तो उसमें गलत होने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा रहती है। वहाँ पे मैंने डायरेक्टली सेलिंग नहीं किया, वेट कर लिया कि अगर सपोर्ट है तो थोड़ा बहुत देख लेते हैं मार्केट क्या करना चाहता है। तो मार्केट जैसे ऊपर जाता नजर आया, क्लोजिंग प्राइस के आसपास हमने काम किया। यहाँ पर हम ना तो बाइंग कर सकते थे, हाँ सेलिंग कर सकते थे अगर मार्केट के अंदर ब्रेकडाउन होता, लेकिन वो हुआ नहीं, कंटिन्यू मार्केट ऊपर चला गया। तो काफ़ी अच्छा प्रॉफिट मार्केट के अंदर बना। हम ऑप्शन सेलिंग करने वाले थे, लेकिन जब मोमेंटम नजर आया तो मैंने ऑप्शन बाइंग में ही कंटिन्यू काम करना पसंद किया। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।